असलाम उलाइकूम कैसे वाप सबल हम दूला ठीक होगे मैं भी ठीक हूँ तो चलो चिकन पुलाओ बनाते हैं यह बहुत टेस्टी बनाता और इसकी रेसीपी मैंने शूट कर ली ताकि मैं आप लोगों के बता सकूँ देख सकता आप लोग चावल किते खुले-खुले बने है यहां का जो कांदा लसून मसाला है उसमें मैंने थोड़ा सा एड़ किया था जिसे बहुत अच्छा टेस्ट आ रहा था तो चार मीडियम साइस के मैंने कांदे ले लिए चार मीडियम साइस की टमाटर एंड लसून अद्रक मिर्ची और यह चावल और स्पाइस एंड तो फिर मैंने और पतेल अच्र से घरम कर लिए उसमें और यह जादा ने क्योंकि मैं थोड़ी कॉंटिटी में बना रही क्योंकि हम दो ही जन है जादा कॉंटिटी में बनाऊगे तो आप लोग एक दो चमर दाई-चमर जितना आप लोग डाल सकते होगी डालो फिर उसके उसको पीस के ले लेंगे रुक रुक के पीसेंगे क्योंकि इसमें पानी ज्यादा एड नहीं करना है पानी थोड़ा ही एड करेंगे बाद में लास्ट में तो जैसी आप लोग देख सकते हो कि खांदा अच्छे से ब्राउन हो चुका है तो मैं सबसे पहला ना इसमें चिक अचैसे बूफन के ले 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 ती तो जैसी कि अब लोग देख सकते हो चिक हम नचे से बूफन लिए इसमें मुल्ग अप्रो पी टमाटर आड करेंगे ता कि जो टमाटर का जूस से उसमें भी चिक जालेंगे तो आपेंट तक बातों अच्छा फ्लेवर आता है इसे एसे पहले भूनने से यह तो पानी चुटने तक टमाटर कर भूने अच्छा बहुंस को बहुंस के बाद में इसमें छोग अधरक मिर्ची करहा नी पेस्ट बनाई तहीं और दालेंगे फिर इसको अच्छे स नित्वार अच्छे बून लेंगे तो मसाले में लल मिर्ची पाउडर और नमक बता है क लाल-ध मिर्ची जी सही होता है लाल-ध मिर्ची ऑप पहुत अच्छा टेस्ट आते हैं और नमक आप अप लोग अपके अपने कावदन मसाला और यह मसाला पता है नहीं सबके यहां मिलता है कि नहीं मिलता है यहां पर मिलता है पूने में यहां पर बहुत लोग यूज करते हैं और इससे बहुत अच्छा से लग रहा था कि गाव स्टाइल में पुलाव बना है बहुत टेस्टी बना था अच्छा बना था तो मसाला खुख बून के बाद में इसको हम लोग रख देंगे तेल छुटने के लिए सकते हों कि अच्छा से तेल छुट चुका है हमारा मसाला जो है वो सारी अच्छे तरीके से भून चुका है तो इसमें भी हम लोग पानी एड़ करेंगे तो दो डाई गलास में चावल लिया तो उसे इसाब से आदा एक लास मानी जादा ही लेना है क्योंकि चावल को बनने के लिए और चिकन भी पानी लेता है इसी लिए तो पानी थोड़ा जादा ही रखेंगे जितना कॉं तो इसमें हम लोग चावल add करेंगे, चावल add करने के पाद भी हम लोग इसको अच्छे से mix कर लेंगे और इसको हम लोग उबलने देंगे, फास्ट गैस पे ही, ताकि ये 5-10 मिर्ट हम लोग इसको उबलने देंगे, फिर अच्छे से ये जब उबल जाएगा, सारे चावल कि वीज़ें कई लास्ट्ट मेड करने से होता है कि जादा आलू पक्नी जाता दो आलो बुर organized ज्यादा बचल जागल में इसी डीरे तो अच्छ पड़ आने के लिए छोड़ देंगे तो आप लोगं देख सकते क्योंकि अच्छे से उबालने के बाद में अभी आप लोगों चावल दिखते होंगे और पानी थोड़ा कम हो गया है तो अब इसको हम लोग करेंगे अब इसको सलो गया इससे और पाndी करेंगे तो पर देंगे तो देख सकते हैं कि फुलाव रेडी हो चुका है तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसको slow पे रखके भाफ पे देना है भाफ देना है पांच मिनिट फिसके बाद में यह हो गया रेडी इसको फिर हम लोग खा सकते हैं अब हो चुका है इसको बंद कर देंगे और इसको खोलेंगे नहीं तुरन 10 मिनिट के बाद ही इसको खोलेंगे ताकि यह बाफ से अच्छे से बन जाए तो रेडी टू इट हमारा प्लॉड जो है वह बन चुका है देख सकते हैं अब लोग चावल किने खुले खुले बने और यह बहुत टेस्टी बनाता अच्छा बनाता तो मैंने साफ कर ली हूँ एंड इसको छोड़ा साथ कर दिया मैंने कांडा निम्बू और हरी मिर्ची से बहुत लोग मिर्ची खाते हैं मैंने तो ऐसी डेकोरेट के लिए रख दी थी मैं नहीं खा सकती हूँ हरी मिर्ची हूँ कि कैसे बनाता तो वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो सब्सक्राइब लाइक शेयर करो और प्लीज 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 सब्सक्राइब कर दो जल्दी से मेरा वन के कर दो प्लीज कर दो थैसे और लोटी आला हव भी